हेलो गाइज, दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक Modular Kitchen. ये आपके सामने पूरा का पूरा एक Modular Kitchen है, आप खुद सामने देख पा रहे होंगे। इस प्रकार का इसका लुक है। सबसे पहले आप इसका फर्स्ट लुक देख लीजिएगा। कुछ ये लुक है, सामने आपको मिलेगी इसकी सिंक और ये इसमें टेप हमने लगा रखे हैं। और दोस्तों उसके बाद बात करते हैं इसकी स्लिप की। आप स्लिप की क्वालिटी देख पाएंगे, काफ़ी बढ़िया ग्रेनाइट का उपयोग किया गया है, बहुत ही बढ़िया तरीके से शाइनिंग कर दी है। दोस्तों हम यूज कर रहे हैं ऑटोमेटिक वाली गैस चूल्हा। ये ऑटोमेटिक सूर्या का गैस चूल्हा है, जिसमें आपको लाइटर वगैरह की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप इसे घुमाएंगे और ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। बाकी दोस्तों हमने लगा रखी है कैफ की चिमनी। ये दोस्तों चिमनी है, इससे आपका अंदर जो भी आ, आप जब खाना बनाएंगे जो भी चिकना वगैरह जो भी भाप वगैरह होगी वो उड़ के बाहर निकल जाएगी। और दोस्तों ये सारे डोर हैं, यहाँ शोकेस बना रखे हैं दो, एक शोकेस और दो शोकेस। इनमें आप सामान वगैरह आराम से रख सकते हैं। अंदर हमने लकड़ी का उपयोग नीचे किया है, ऊपर किया है, और तो बीच में हमने कांच की स्लिप बनाई है तो कि लुक ज़्यादा इन्हांस होके सामने आता है। दोस्तों और इसके जो ये जो कब्जे हैं ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के हैं। आपको इसकी जो विंडो है उसको धक्का नहीं मारना पड़ेगा, आपको सिर्फ ऐसे करके छोड़ देना है। अब दोस्तों ये अपने आप ऑटोमेटिक कुछ देर में बंद हो जाएगी और बिल्कुल भी आवाज़ भी नहीं आएगी। दोस्तों तो इन वाले जो कब्जे हैं, इन कब्जों का उपयोग सारे के सारे जो भी गेट हैं इसमें ऊपर जो भी गेट हैं इन सब में किया गया है, जिससे बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती और ये साइलेंटली काम करता रहता है। दोस्तों नीचे दिए गए रैक आप देख लीजिए, इसमें हम प्लेट वगैरह लगा सकते हैं, जो भी प्लेट वगैरह हैं, कटिंग बोर्ड वगैरह, चॉपिंग बोर्ड वगैरह, और नीचे हम कुछ भी बड़े आइटम वगैरह डाल सकते हैं इसमें आराम से, ठीक है। यहाँ हम बर्तन धोने के बाद आफ्टर तो हम यहाँ पर इसमें रख सकते हैं। इसमें हम चम्मच वगैरह जो भी कुछ सामान है आप सामने देख पा रहे होंगे, इस प्रकार से आप इसमें सेट कर सकते हैं। और नीचे की तरफ आप इसमें भी कुछ सामान और सबसे बॉटम वाले में भी आप कुछ सामान वगैरह रख सकते हैं। तो दोस्तों ये हुई किचन की बात। अब आते हैं हम सामने जो भी ये चीज़ें हैं, सेम शोकेस है, बाकी दो अलमीरा हैं और ऊपर हमने बना रखी है टॉप की बड़ी बड़ी अलमीरा। ये फुल साइज वहाँ से लेके वहाँ तक लगभग तीन फुट लंबाई है और ढाई फुट चौड़ाई वाली अलमीरा है। तो एक दो तीन चार पाँच, तो काफ़ी बढ़िया दोस्तों लुक आ रहा है। आप एक बार बाहर से देखिएगा, नीचे का व्यू, बीच वाला व्यू ऊपर का व्यू और सबसे ऊपर टॉप वाला व्यू। दोस्तों ऊपर हमने लगा रखा है एक फैन, छोटा फैन है, इससे अंदर गर्मी वगैरह की भी कोई दिक्कत नहीं होती है। और यहाँ पर हमने काफ़ी बढ़िया चिमनी के नीचे सामने की तरफ विंडो में हमें बाहर सब कुछ दिखता रहता है और हमने इस प्रकार की बढ़िया ग्रिल का उपयोग किया गया है जिससे कि लुक काफ़ी बढ़िया आता है। तो दोस्तों अगर आपको इस प्रकार की चिमनी और इस प्रकार का आइटम यूज करना है तो इन आइटम्स के लिंक मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप वहां से ये चिमनी, इस तरह का गैस चूल्हा खरीद सकते हैं, वो भी काफ़ी कम प्राइस में। BEST BUY LLINK आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों आपको कैसा लगा ये किचन? अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मुलाकात होगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।